Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 6 जनवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनाकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट जरूर करना है। ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ daily videos, PDF and monthly magazine के लिए आप हमारे Telegram हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। अपना पहला क्वेश्चन देख लीजिए क्या था। Insolvency and bankruptcy code law and practice नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब था अकांत कुमार मित्तल। और आपका दूसरा क्वेश्चन दिया गया था, राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो इसका सही जवाब था लेफ्टिनेंट जनरल तरुण कुमार आइच। शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। आपसे पूछा गया है कि किस राज्य का असम राइफल्स पब्लिक स्कूल उत्तर पूर्व यानी नॉर्थ ईस्ट का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल बन गया है? तो इसका सही जवाब रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मेघालय। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री यानी श्री किरेन रिजिजू ने शिलोंग में असम राइफल्स पब्लिक स्कूल को खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में लॉन्च किया है। अब ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूर्वोत्तर क्षेत्र यानी ईस्ट साइड में Assam rifles public school Khelo India योजना के तहत घोषित किया गया पहला स्पोर्ट्स स्कूल है। अगर करंट सिचुएशन की बात करें तो देश भर में नौ ऐसे स्पोर्ट्स स्कूल स्वीकृत किए गए हैं, जिनमें से पांच का प्रबंधन रक्षा और अर्धसैनिक बलों द्वारा किया जाता है। यहाँ आपको ध्यान रखना है कि असम राइफल्स के डायरेक्टर जनरल हैं लेफ्टिनेंट जनरल सुखदीप सांगवान। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो India international cherry blossom festival हर साल नवंबर की शुरुआत में मेघालय द्वारा आयोजित किया जाता है। कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनजर दो हज़ार बीस में इसे रद्द कर दिया गया। बात करें मेघालय की तो इसकी कैपिटल है शिलोंग, सीएम है कॉनराड संगमा और गवर्नर है सत्यपाल मलिक। अगला प्रश्न देखो, अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब है आपका option number B, Sanjay Kapoor. तो संजय कपूर को अखिल भारतीय शतरंज संघ यानी ऑल इंडिया चेस फेडरेशन, जिसे हम ए आई सी एफ भी बोलते हैं, के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, जबकि भरत सिंह चौहान को सचिव पद पर बरकरार रखा गया है। सचिव भरत सिंह चौहान और उनकी टीम ने पी आर वी राजा यानी पी आर वेंकटराम राजा की अध्यक्षता वाले गुट पर भारी जीत दर्ज की। उत्तर प्रदेश शतरंज संघ का प्रतिनिधित्व करने वाले कपूर ने पी आर वेंकटराम राजा को पराजित किया। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन देखो, लियोन मेंडोका इंडिया के सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर बने हैं। अगला प्रश्न देखो, My years with Rajiv triumph and tragedy पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब आपका रहेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, वजाहत हबीबुल्ला। तो वजाहत हबीबुल्ला ने my years with Rajiv triumph and tragedy पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक में पाकिस्तान से निपटने में राजीव गांधी सरकार के प्रयासों पर प्रकाश डाला गया है। इस पुस्तक में उन्होंने कई और पॉइंट्स को भी कवर किया है, जैसे बाबरी मस्जिद मुद्दे, बोफोर्स, लिट्टे विद्रोह और शाहबानो मामले का भी उल्लेख किया है। इसके अलावा वजाहत हबीबुल्ला भारत के पहले मुख्य सूचना आयुक्त थे। वे राजीव गांधी के सहपाठी भी थे। वह राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के पूर्व अध्यक्ष भी थे। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो जेसीबी साहित्य पुरस्कार लेखक एस हरीश की पुस्तक मुस्टैश को दिया गया है। अगला प्रश्न देखो, हाल ही में किसने जम्मू कश्मीर लद्दाख हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस पद की शपथ ली है? तो इसका सही जवाब है option number A, justice Pankaj Mithal. न्यायमूर्ति पंकज मिथल ने जम्मू कश्मीर लद्दाख न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है। यह आप उन्हें तस्वीर में देख सकते हैं। हाल ही में मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल की सेवानिवृत्ति के बाद मुख्य न्यायाधीश मित्तल की नियुक्ति की गई है। यहाँ पर एक एक रिवीजन की बात करें, ओडिशा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं जस्टिस एस मुरलीधरन। बात करें जम्मू कश्मीर की तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा और लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है आर के माथुर। अगला प्रश्न देखो, भारतीय सेना यानी इंडियन आर्मी के मानवाधिकार सेल यानी ह्यूमन राइट्स सेल के पहले प्रमुख हेड कौन बने हैं? ऐसे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि ऐसा कोई पहला जो है इस पद के लिए नियुक्त किया गया है। इसका जो सही जवाब आपका रहेगा that will be option number B, major general Gautam Chauhan. तो भारतीय सेना इंडियन आर्मी ने पहली बार मानवाधिकार मुद्दे पर गौर करने और बल के ट्रैक रिकॉर्ड को बेहतर बनाने के लिए सुझाव देने के लिए एक प्रमुख मेजर रैंक के अधिकार की नियुक्ति की है। मेजर जनरल गौतम चौहान ने अतिरिक्त महानिदेशक मानवाधिकार के रूप में पदभार ग्रहण किया। वे भारतीय सेना के उप प्रमुख के नेतृत्व में काम करेंगे। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस पद को ग्रहण करने से पहले major general Chauhan operations logistic में कार्यरत थे। वह तीनों सेनाओं के लिए कोविड 19 संबंधित मुद्दों के लिए नोडल अधिकारी भी हैं। इंडियन आर्मी के वाइस चीफ लेफ्टिनेंट जनरल हैं एस के सैनी। अगला प्रश्न देखो, अंटार्कटिका में 40वें भारतीय वैज्ञानिक अभियान यानी 40th scientific expedition to Antarctica के लिए किस कंपनी ने ईंधन प्रदान किया है? तो इसका सही जवाब है आपका option number B, Indian Oil. तो भारत ने 5 जनवरी 2021 को अंटार्कटिका के लिए 40वां वैज्ञानिक अभियान शुरू किया। इसे गोवा से रवाना किया गया, जिसमें 43 सदस्य हैं।
यह यात्रा चार्टर्ड आइस क्लास पोत एमवी वासिली गोलोविनिन पर की जा रही है, जो 30 दिन में पूरी होगी। 40 सदस्यों की एक टीम को छोड़ने के बाद यह अप्रैल 2021 में भारत लौट आएगा। वापसी पर यह उससे पहले गई शीतकालीन टीम को वापस लाएगा। अंटार्कटिका अभियान इंडियन ऑयल से ईंधन खरीद रहा है। इसकी अनूठी विशेषता यह है कि विमानन ईंधन जेट ए वन को एक गैर विमानन ग्राहक को थोक और पैक्ड रूप में आपूर्ति की गई है और इसे पहली बार समुद्र में जाने वाले पोत में वितरित किया गया है। अंतिम अभियान तक देश बाहर से ईंधन प्राप्त करता था। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो अंटार्कटिक संधि पर 1961 में हस्ताक्षर किए गए थे। वर्तमान में संधि के लिए 54 हस्ताक्षर हैं। अगला प्रश्न देखो, भाविना पटेल किस खेल से संबंधित हैं? तो इसका सही जवाब आपका रहेगा option number D, para table tennis. Target Olympic podium scheme, जिसे शॉर्ट में हम टॉप्स भी कहते हैं, ने हाल ही में पैरा टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल के लिए वित्तीय प्रस्तावों को मंजूरी दी है। टेबल टेनिस खिलाड़ी को नवंबर 2020 में टॉप्स में शामिल किया गया था। यहाँ मैं आपको उनकी तस्वीर दिखा रही हूँ। वह पैरा टेबल टेनिस की एफ फोर श्रेणी में भाग लेती हैं। अब ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि भाविना दुनिया की आठवें स्थान पर है और अपनी मौजूदा विश्व रैंकिंग के कारण टोक्यो पैरालंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली वह पहली भारतीय बन गई हैं। अगला प्रश्न देखो, पोर्ट शिपिंग और जल मार्ग मंत्रालय ने चयनित मार्गों पर सी प्लेन सर्विस की किस परियोजना की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर सी, सागर माला। अब ऐसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहते हैं, उसके अलावा आप ऑप्शंस देख लीजिए, बहुत ही टाइट है, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका ऑप्शन नंबर सी, सागर माला। तो भारत सरकार चयनित मार्गों पर सागर माला सी प्लेन सेवा की परियोजना शुरू करेगी। सागरमाला सी प्लेन सेवा जहाज रानी और जल मार्ग मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित की जाएगी। इस परियोजना का उद्देश्य जल निकायों के पास पर्यटकों, धार्मिक और दूरस्थ संस्थानों को हवाई संपर्क प्रदान करना है। यहाँ फोटोग्राफ में एक प्रपोज लोकेशन देख सकते हैं for Sagarmala sea plane service. ऐसा ही एक सी प्लेन सेवा अहमदाबाद में केवड़िया और साबरमती रिवर फ्रंट के बीच पहले से चल रही है, जिसका उद्घाटन 31 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न देखो, भारत के 51वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए किस देश के फिल्म निर्माता पाब्लो सेसर को जूरी के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब आपका रहेगा ऑप्शन नंबर डी, अर्जेंटीना। तो international film festival of India के 51वें संस्करण के लिए अंतर्राष्ट्रीय जूरी की घोषणा की गई है।
अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता पाब्लो सीजर को जूरी के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। इसमें और भी अन्य जूरी सदस्य शामिल हैं, जैसे श्रीलंका के प्रसन्ना विथानगे, ऑस्ट्रिया के अबू बकर शाकी, भारत के प्रियदर्शन और बांग्लादेश के रुबेत हुसैन हैं। अब यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि इंडिया के प्रियदर्शन एक भारतीय फिल्म निर्देशक, पटकथा लेखक और निर्माता हैं। यह आप तस्वीर देखिए, उन्होंने विभिन्न भारतीय भाषाओं में मुख्य रूप से मलयालम और हिंदी में 95 से अधिक फिल्मों का निर्देशन किया है। बात करें अर्जेंटीना की तो इसकी कैपिटल है ब्यूनस आयर्स और करेंसी है अर्जेंटीने पेसो। अगला प्रश्न देखो, हाल ही में किस राज्य ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए लॉन्च पैड स्कीम शुरू की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही जवाब रहेगा option number D, Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश में लॉन्च पैड स्कीम शुरू की गई है। यह योजना बाल देखभाल संस्थानों से आने वाले लड़कों और लड़कियों के लिए शुरू की गई है, जिनकी आयु 18 वर्ष पूरी हो चुकी है। लॉन्च पैड योजना के तहत राज्य के 52 जिलों को पांच समूहों में विभाजित किया गया है। पांच संभागीय मुख्यालय इंदौर, सागर, ग्वालियर, जबलपुर और भोपाल में शुरू किया जा रहा है। मध्य प्रदेश सरकार के इस नवाचार को केंद्र सरकार ने भी मंजूरी दे दी है और इसे चालू वित्त वर्ष में लागू किया जाएगा। अब ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इस योजना के तहत जिला प्रशासन इन युवाओं को कॉफी शॉप खोलने, स्टेशनरी, डीटीपी कार्य के लिए स्थान प्रदान करेगा। बात करें मध्य प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Gandhi Sagar dam Chambal, Indira Sagar dam Narmada. National parks में आता है Kanha tiger reserve, Panna national park, Pench national park और बांधवगढ़ नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, गवर्नर है Anandiben Patel additional charge, chief minister है Shivraj Singh Chauhan. World heritage sites में आता है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट एट सांची और खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो मेघालय का असम राइफल पब्लिक स्कूल पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल बन गया है। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के प्रेसिडेंट बने हैं Sanjay Kapoor. My years with Rajiv triumph and tragedy book Wajahat Habibullah ने लिखी है। Jammu and Kashmir Ladakh high court के चीफ जस्टिस बने हैं justice Pankaj Mithal. Human rights cell Indian army के पहले हेड बने हैं major general Gautam Chauhan. Fortieth scientific expedition to Antarctica के लिए इंडियन ऑयल ने फ्यूल प्रोवाइड किया है। Bhavina Patel para table tennis से जुड़ी हुई हैं। Ministry of ports, shipping and waterways ने सी प्लेन सर्विसेज के लिए प्रोजेक्ट सागरमाला लॉन्च किया है।
अर्जेंटीना के पाब्लो सीजर को 51st International Film Festival of India में जूरी में चेयरमैन नियुक्त किया गया है और मध्य प्रदेश सरकार ने लॉन्च पैड स्कीम शुरू की है। बात कर लेते हैं आज के सेशन की क्विज फॉर द डे की, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। आपका पहला क्वेश्चन है, my years with Rajiv triumph and tragedy पुस्तक किसने लिखी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और हमारे Telegram हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.